Hey student, welcome once again. बच्चों, आज की इस वाले वीडियो में हम लोग exercise 1E करने जा रहे हैं, जिसका पहला वाला क्वेश्चन हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे और आगे के जितने भी वीडियोस बनाऊंगा मैं उनका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा। वहां से जाकर के आप अपने सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हो। उसके अलावा ऊपर आई बटन में भी मैं जो नेक्स्ट दो वीडियो रहेंगे उनका लिंक दे दूंगा और लास्ट में हमारे हर वीडियो की एंडिंग भी स्क्रीन आता है, उसमें भी आपको नेक्स्ट वीडियोज़ मिल जाएंगे। ठीक है, तो देखो ये जो क्वेश्चन है ना इंपॉर्टेंट है, हर साल ये एग्जाम में जरूर आता है। आपको यहाँ पर कुछ नंबर्स दिए गए हैं, उनको क्या करना है, नंबर लाइन में शो करना है। तो कभी भी अंडर रूट करके अगर कोई भी नंबर आपको दिया रहे ना, तो सिंपली आप ये समझ जाओ कि उसको अगर आपको नंबर लाइन में शो करना है ना, तो पाइथागोरस का थ्योरम यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि जब कभी भी इस तरीके के नंबर्स हमारे पास रहते हैं तो उसको हम लोग राइट एंगल बना करके ही शो कर पाते हैं। ठीक है, तो अब कैसे शो करना है राइट एंगल बना करके, आइए मैं आपको पहला वाला क्वेश्चन सॉल्व करके बताता हूँ कॉपी में। तो देखो क्या होता है, जब कभी भी हम लोग एक राइट एंगल के बारे में बात करते हैं या किसी भी ट्रायंगल के बारे में बात करते हैं तो उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं। एक हमारा बेस होता है, एक हमारा परपेंडिकुलर होता है और एक हमारा हाइपोटेन्यूज होता है। तो जो भी हमको यहाँ पर फाइंड करने के लिए दिया जा रहा है ना, वो एक्चुअल में हमारा हाइपोटेन्यूज में है, यानी जैसे हमको अंडर रूट फाइव की वैल्यू निकालनी है तो हमारा जो हाइपोटेन्यूज है वो हमारा अंडर रूट फाइव आना चाहिए। तो वो कब आता है, हम क्या जानते हैं, एक पाइथागोरस हमारा थियरम होता है। ठीक है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्टार्टिंग में समझना पड़ेगा कि हम सॉल्व कैसे करते हैं। जब हमारा पाइथागोरस थ्योरम होता है उसके अकॉर्डिंग क्या हो, जैसे कि मान लो अगर मैं इसका नाम देना चाहूँ, कुछ भी अगर मैं नाम दे दूँ, जैसे ए दे दूँ, है ना, यहाँ पर बी दे दूँ, इसका नाम मैं ओ दे देता हूँ, सेंटर है हमारी साइड का, तो हमारा जो ए ओ होगा, ये वाला जो हमारा एरिया है ए ओ, ये कितना निकल जाएगा, ये हमारे पास अंडर रूट फाइव दिया हुआ है ना। तो हम पाइथागोरस थ्योरम क्या जानते हैं कि जो ना हमारा हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर होता है वो हमारा बेस और परपेंडिकुलर के स्क्वायर के सम के बराबर होता है। इस तरीके से हमारा पाइथागोरस थ्योरम है, ये आपने क्लास एट में पढ़ रखा है। ए ओ का स्क्वायर हाइपोटेन्यूज का square is equal to base का स्क्वायर प्लस में परपेंडिकुलर का स्क्वायर। क्लियर है इतना? तो हमारे पास ये कितना है, अंडर रूट फाइव है। तो हम क्या करेंगे, इसको इधर ट्रांसफर कर देंगे स्क्वायर को, तो इधर वाला जो हमारे नंबर्स हैं वो क्या में आ जाएंगे, अंडर रूट में आ जाएंगे। स्क्वायर जब कभी भी सामने ट्रांसफर होता है तो हमारा जो आंसर है वो अंडर रूट में आ जाता है। अब हम लोग को ये दिमाग लगाना है ना कि हम इन दोनों का कितना वैल्यू लिखें। तो कभी भी जो हमारा परपेंडिकुलर होता है ना, उसका वैल्यू आपको सिंपली वन लिखना है। तो ए बी जो होगा हमारा वन होगा, तो ये हो गया हमारा वन का स्क्वायर। अब इधर वाले को हम क्या कर सकते हैं, ओ बी को, तो इसको हम कर देते हैं टू का स्क्वायर। उससे फ़ायदा क्या होगा कि टू का स्क्वायर हमारा फोर हो जाएगा और वन का स्क्वायर हमारा वन ही रहेगा। तो फोर और वन हमारा मिलकर के कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। तो ए ओ का वैल्यू कितना निकल गया हमारा, फाइव निकल गया। तो हम ये कर क्यों रहे हैं, मेन हम इसका वैल्यू पता लगाने कर रहे हैं कि हमको बेस कितना लेना है और परपेंडिकुलर कितना लेना है। तो परपेंडिकुलर जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया वन ही लेना है, बेस में हम लोग फंसते हैं हमेशा, तो बेस जो होगा हमारा कितना निकलेगा, टू निकल जाएगा। अगर हम बेस टू लेते हैं, परपेंडिकुलर वन लेते हैं, तब हमारा हाइपोटेन्यूज कितना आ जाएगा, अंडर रूट फाइव आ जाएगा। ये थोड़ा सा चीज़ आपको यहाँ पर समझना है। उसके बाद क्या करना है, सिंपली आपको नंबर लाइन बनाने हैं और ड्रॉ कर लेना है। जैसे देखो मैं नंबर लाइन आपको बना करके दिखाता हूँ। सिंपल यहाँ पर आप इतना जगह में हो जाएगा, आराम से बन जाएगा। तो यहाँ पर आप पहले तो एक नंबर लाइन बना लो मीडियम साइज़ का, ठीक है। इसमें क्या करो, एक पॉइंट कोई भी आप यहाँ पर जीरो ले लो, ठीक है। यहाँ पर मैं इसको जीरो ले लेता हूँ। वन वन यूनिट का, यानी कि एक एक सेंटीमीटर की दूरी पर आप क्या करो, यहाँ पर कुछ बना लो एक एक सेंटीमीटर से। ये हमारा वन हो गया, ये हमारा टू हो गया, ठीक है। फिर इधर थ्री आएगा, फोर आएगा, है ना, थ्री तक लिख लेते हैं इधर। और इधर माइनस में नहीं चलेंगे क्योंकि हमको यहाँ पर तो अंडर रूट फाइव लाना है, जो कि जाहिर सी बात है पॉजिटिव हमारा इंटीजर है, तो हमारा इधर ही आंसर आएगा। अगला काम क्या करना है, हमको पता है कि ओ से लेकर के हमारा यहाँ तक, यानी कि ये जो जीरो है इससे लेकर के टू तक, यही हमारा बेस आने वाला है। बेस हमारा कितना था, टू था, यानी कि यहाँ से यहाँ तक हमारा बेस हो गया, ठीक है। इसको मैं दूसरे पेंसिल से बनाता हूँ। उसके बाद दूसरा चीज़ क्या होता है कि हमारा जो परपेंडिकुलर है उसको हमको कितना लेना है, वन लेना है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक तो हमारा टू सेंटीमीटर आ गया, ठीक है। ये हमने दो यूनिट ले लिया जो कि नीचे हमारा टू था। ऊपर में हमको कितना लेना है, इधर सीधा लाइन बना करके वन लेना है। तो सीधी लाइन बनाने का एक तरीका होता है, हमने बचपन में ही सीखा है, आपको क्लास सिक्स सेवन में हमने सिखाया है कि आप सिंपली क्या करो, इस तरीके से एक आर कट कर लो, पहले तो एक सर्कल बना लो, आधा सर्कल। सीधा लाइन बनाने का तरीका है, नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाने का एक सिंपल सा तरीका है। उसके बाद क्या करना है, इस कॉर्नर में रख करके, मतलब कि आप इसमें जो रेडियस है ना अपने मन से ले सकते हो, बड़ा छोटा कैसे भी ले सकते हो। तो यहाँ पर कॉर्नर में रख करके पहला आर कट करोगे आप ना, तो सिक्सटी डिग्री का एंगल कट होता है, और दूसरा वाला आर कट करोगे उसी वाला सिक्सटी में रख करके तो वन हंड्रेड ट्वेंटी का कट होता है। अब क्या करना है कि ऊपर में इन दोनों को बीच से कट कर देना है, तो सिक्सटी और वन ट्वेंटी के बीच में नाइन्टी आ जाएगा। तो इस इन दोनों कट करने का तरीका ये है कि पहले सिक्सटी में रख के आप ऊपर में आर कट कर लो और फिर वन हंड्रेड ट्वेंटी वाला जो है उसमें रख करके वहीं पर आर कट करो। तो अब ये जो हमको पॉइंट मिला है ना, इससे अगर मैं इसको मिलाऊंगा तो एकदम सीधी लाइन बन जाएगी, नाइन्टी डिग्री एंगल बन जाएगा। और यहाँ पर आपको प्रोटेक्टर का यूज़ नहीं करना है, इसी तरीके से कंपास का यूज़ करके ही लाइन बनाना है कि ध्यान रखना। तो ये हमारा नाइन्टी डिग्री का एंगल बन गया सीधा लाइन, लेकिन हमको लेना कितना था, केवल वन यूनिट लेना था। ये तो बहुत लंबा दिख रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर मेजर कर लेंगे वन यूनिट, ठीक है। आप इसको इससे भी कट कर सकते हो या फिर स्केल से ही कर सकते हो वन यूनिट। तो देखो इतना हमारा वन यूनिट इतना आ रहा है, तो टू में रखो और इधर एक छोटा सा पॉइंट बना लो, एक कट कर लो, ताकि आपको पता चल जाए कि वन यूनिट कहाँ से कहाँ तक आ रहा है। तो ये हमारा वन यूनिट हो गया यहाँ पर, ठीक है। अब आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली जीरो को यहाँ से वन से मिला देना है। तो ये हमारा बन गया इस तरीके से, ठीक है, ये हमारा बन गया। तो देखो इधर हमारा टू सेंटीमीटर आ गया, इधर हमारा वन सेंटीमीटर आ गया, यानी कि ये जो होगा हमारा अंडर रूट फाइव होगा, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर बताया था। लेकिन हमको तो क्या बोला गया है कि अंडर रूट फाइव को आप नंबर लाइन में रिप्रेजेंट कीजिए। तो उसका तरीका ये है कि जितना भी यहाँ पर लाइन आपका आया है ना, इसको आप मेज़र कर लो अपने कंपास से इस तरीके से। एक सेकेंड, ये हमारा यहाँ पर आया, ये देखो इतना आ जा रहा है, इसका एकदम एक्चुअल लेना ताकि आपको एकदम सही आए, इसमें कट होते हुए निकलना चाहिए। तो इस तरीके से हम लोग इसका मेज़र ले लेते हैं, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है उसको आपको अपने कंपास में मेज़र कर लेना है, फिर ओ में रखना है और यहीं पर से एक लाइन आपको कट करके इधर बना देना है, ठीक है। थोड़ा सा मुझे लगता है हिल जा रहा है बार बार, ये कंपास ही थोड़ा पुराना हो गया है ना, कंपास दूसरा लेना पड़ेगा मुझे। हम्म, अभी हमारा एग्जैक्ट हो गया है। यहाँ पर आप रखो इसको ओ में, यानी कि जीरो में, और ये जो हमारा लाइन है पहले वाला उसी को आपको सिंपली कट कर देना है। हल्का सा अभी फिर से छोटा हो गया, हम्म, यहाँ पर आ जा, हाँ अब आ गया। अब इसको आप ऐसे कट करो और ये जो हमारा आर्क कट होगा ये ध्यान रखना कि हमारा लाइन तक जाना चाहिए। इधर आप पीछे कितना ले जा सकते हो, आगे पीछे कितना ले कर लो, लेकिन सामने आपका ये लाइन तक आना चाहिए क्योंकि हमको नंबर लाइन में ही तो इसको रिप्रेजेंट करना है। तो यहाँ पर हमारा जो पॉइंट मिल रहा है ना, यही क्या होगा एक्चुअल में अंडर रूट फाइव होगा। तो इसको आप यहाँ पर क्या करो, ऐसे एरो करके शो कर दो, यही हमारा अंडर रूट फाइव है। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। पहले क्या काम करना है कि जैसे अंडर रूट फाइव दिया हुआ है तो हमको पता लगाना है कि हमारा बेस कितना होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारा जो परपेंडिकुलर है उसको वन लेना है, तो बेस का पता लगा लो कि बेस कितना होगा। और उसके बाद फिर यहाँ पर बेस जितना निकला आपका वो इतना आप यहाँ पर बेस ले लो, परपेंडिकुलर यहाँ पर वन यूनिट ले लो और फिर इन दोनों को मिला दो, जो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है उससे लेकर के परपेंडिकुलर को। अब क्या करना है, इसमें एक आर कट कर देना है, इतना ही लंबा आपको अपना कंपास में मेजर कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर आर कट कर दो और आर्क ध्यान रखना कि लाइन में आना चाहिए। और जैसे ही वो लाइन में आ गया तो समझ जाओ कि वही हमारा जो लाइन मिल रहा है ना वही हमारा कितना होगा, अंडर रूट फाइव होगा। और ये अंडर रूट फाइव क्यों है, क्योंकि ये भी हमारा अंडर रूट फाइव ही है। तो यहाँ पर भी आप अंडर रूट फाइव लिख सकते हो और यहाँ पर भी लिख सकते हो, लेकिन ये जरूर लिखना, इसको अगर नहीं भी लिखोगे तो चलेगा, लेकिन लाइन में लिखना जरूरी है क्योंकि आपको क्वेश्चन में साफ से बोला गया है कि अंडर रूट फाइव को नंबर लाइन में रिप्रेजेंट कीजिए। तो ऐसे आपको रिप्रेजेंट करना था। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलेंगे अब अपन नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है अंडर रूट थ्री, उसको भी सीख लेंगे कैसे नंबर लाइन में लोकेट किया जाता है। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग।